दोस्तों youcanearn YouTube channel को सब्सक्राइब करने के लिए दबाएं सब्सक्राइब का बटन और घंटी का बटन जरूर दबाएं।
दोस्तों, प्राकृतिक आपदा, आपने नाम तो सुना होगा, लेकिन कुछ आपदाएं ऐसी होती हैं जो इंसानों के थोड़े से गलती से हो जाती हैं। दोस्तों, क्या आपको पता है, इस समय अगर महत्वपूर्ण मुद्दे की बात की जाए तो फसलों को बचाना है, चाहे वो ओलावृष्टि से हो, चाहे वो बिजली से हो। बिजली से मेरा मानना है कि कई जगहों पर इलेक्ट्रिसिटी के फॉल्ट हो जाने से वहाँ चिंगारी निकलती है और कईयों बीघा, कईयों किलोमीटर तक फसलें नष्ट हो जाती हैं। लेकिन दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी तरकीब बताने जा रहा हूं जिसको आप करेंगे तो यकीनन इस देश के किसान भाइयों और बहनों को मदद मिलेगी। दोस्तों, सभी किसान भाइयों से निवेदन है कि आप सभी द्वारा लगाई गई फसलें अगले 15 से 20 दिन में पककर बिल्कुल तैयार हो जाएंगी। इसलिए अपने अपने खेतों पर लगे ट्रांसफार्मर के आसपास लगभग दस गुणे दस फीट तक सफाई व्यवस्था कर दें, ताकि किसी भी प्रकार से इलेक्ट्रिसिटी फॉल्ट होने पर बिजली के तारों से निकलने वाली चिंगारी से आपकी खड़ी फसल को कोई नुकसान ना पहुंच सके। दोस्तों, वो दिन आते हैं जब हम आंखों के सामने देखते हैं कईयों बीघा, कईयों किलोमीटर तक फसलें जल कर राख हो जाती हैं। वहां पर एक किसान अपनी पूरी साल की मेहनत लगाई होती है, अगर वहीं पर उसका फसल किसी प्राकृतिक आपदा या फिर किसी मानवीय गलती के कारण नष्ट हो जाती है तो बहुत दुख पहुंचता है। दोस्तों, एक नेक काम आप ज़रूर कीजिए। इस वीडियो को अपने सभी फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिए। इस वीडियो में मैंने आपको बताया है किस तरीके से आपको 10 बाई 10 फीट का सफाई करना है जहां पर भी ट्रांसफार्मर या पोल लगा हुआ है, उसे आपके फसल नष्ट होने से बच सकते हैं। दोस्तों, एक एक नेक काम आप ज़रूर कीजिए और इस वीडियो को अपने सभी फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिए ताकि एक किसान भाई और बहन की मदद हो सके। धन्यवाद दोस्तों।